हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे साथ में। मेरा नाम है सुभद्रा माथनकर, आप सभी की साइंस टीचर। तो बच्चों आज हम लोग बात करने वाले हैं Revision करने का बेस्ट तरीका कौन सा होता है। होता क्या है कि आप सभी लोगों ने देखा होगा कि जो टॉपर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छा बेहतरीन परफॉर्म करते हैं, पर हम लोग नहीं कर पाते। और यही प्रॉब्लम हर एक बच्चे के साथ में है कि टॉपर्स ऐसी कौन सी जड़ी बूटी खाते हैं कि उनका दिमाग एकदम बिल्कुल हवाई जैसा तेज चलता है, लेकिन आपका दिमाग जो है वो एक कदम भी ढंग से नहीं चल पाता है। रीजन क्या है? एग्जाम में पेपर्स को देखते से ही टॉपर्स को सारे क्वेश्चन बनते हैं, सेम टीचर के साथ में पढ़े हैं, सेम क्लास में पढ़े हैं, उसके बावजूद टॉपर्स को वो क्वेश्चन तो आ गया लेकिन आपसे वो क्वेश्चन नहीं बन पा रहा है। तो ऐसा क्यों होता है, चलिए बात कर लेते हैं। तो बात करते हैं बेटा टॉपर्स, ये सीक्रेट ऐसा है जो कभी आपको नहीं शेयर करने वाले हैं, पर मैं आपको शेयर करने वाली क्योंकि कभी कभी मैं भी एक समय पर टॉपर थी। तो बेसिकली जो चीज़ मैं आपको समझाती हूँ Revision के लिए बहुत ज़रूरी है, वो है बच्चा आपका माइंड स्थिर करना। Revision एक ऐसी टेक्निक है जो आपके दिमाग बहुत दिमाग के ऊपर बहुत ज्यादा काम करती है। मतलब बेसिकली अगर आपका दिमाग बहुत एक्टिव रहता है, अगर आपके माइंड में सेट कर लिया आपने कि यार मुझे ये काम करना ही है, तो आपका माइंड वैसे ही काम करता है। तो Revision बेसिकली लंबे समय तक कि आप कैसे किसी कॉन्सेप्ट को याद कर सकते हो, ये वो टेक्निक है। टॉपर्स नहीं बोलने वाले, टॉपर्स नहीं बताएंगे कि वो कैसे क्वेश्चन को याद करते हैं, कैसे कोई क्वेश्चन को जल्दी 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 रिवाइज करते हैं, पेपर के पहले वो फटाफट से पन्ने पलट के Revision कैसे कर लेते हैं। तो यार ये वाली जो प्रॉब्लम्स है ना वो हर किसी बच्चे की होती है। तो चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं टॉपर्स के Revision के सिस्टम की। रूल नंबर वन जो टॉपर्स फॉलो करते हैं वो है बच्चा इनके नोट्स। यस, टॉपर्स के नोट्स बहुत ही प्यारे होते हैं। मेरे को पता है बहुत सारे बच्चे लोगों ने अभी तक के नोट्स नहीं बनाए होंगे। नोट्स बनाना एक ऐसी टेक्निक है जो कि कहीं ना कहीं आप सभी को बहुत अच्छे से बार बार पढ़ने के लिए उकसाती है। जैसे मान लीजिए मैंने आप लोगों को एक थाली में खाना परोसा हुआ है, एक सिंपल सी थाली में कटोरी सब्जी डाल करके आपको खाना दे दिया, और एक थाली को बढ़िया सजाया हुआ है जिसके अंदर एक छोटी सी कटोरी के अंदर गुलाब जामुन रखा है, एक के अंदर दाल रखी है प्रॉपर, एक छोटी सी कांच की कटोरी में मैंने सब्जी रखी हुई है, बढ़िया सफ़ेद सफ़ेद पकी हुई रोटी है, थोड़ा सा चावल पापड़, ऐसे एक थाली मैंने आपके सामने सजा के रखी है। दूसरी थाली में मैंने बस आपको परोस दिया है। तो आप देखना आपका खाना खाने का मन कहाँ करेगा, जो थाली आपकी साफ सुथरी है, सुंदर दिख रही है। आप देखिएगा बच्चा, ये ह्यूमन साइकोलॉजी चीज है कि जो चीज हमें अच्छी दिखती है हमें उसी को पकड़ने का मन करता है, खाने का मन करता है, ठीक है। वैसे ही हमारा दिमाग है। अगर आपने कॉपी ये बनाई है, आपने अगर आपके नोट्स बनाए हुए हैं और वो नोट्स बहुत ही किचड़ मिचड़ है, बहुत बेकार से है, देख के समझ नहीं आ रहा, मन नहीं करता, तो ऐसे नोट्स अगर आप बनाते हो तो आप Revision भी अच्छे से नहीं कर पाओगे। पर अगर आपके नोट्स, भले बेटा राइटिंग कितनी खराब हो, मेरी राइटिंग भी बहुत खराब थी, लेकिन क्लास टेंथ और ट्वेल्थ तक आते आते एक चीज़ मैंने सीखी थी कि अपने जब भी नोट्स बनाओ तो एकदम साफ सुथरे होने चाहिए, भले ही राइटिंग कैसी हो फर्क नहीं पड़ता, पर आपका जो लिखा हुआ है वो ऐसा रखना चाहिए जो आपको समझ में आए। ये आप टॉपर से सीख सकते हो। उनकी कॉपी बहुत ही ज्यादा मेंटेन होती है, टॉपिक, हेडिंग, डिस्क्रिप्शन, हर चीज को वो डिटेल में समझाते हैं, लिखते हैं और बहुत प्यारी तरीके से उनकी कॉपी को सजाते हैं। जरूरी नहीं है आप सजाओ, लेकिन एटलीस्ट कुछ चीजों को आप सिस्टमैटिक तरीके से लिखोगे तो आपका पढ़ने का मन बार बार करता है। तो रूल नंबर वन, अपने नोट्स बहुत सही तरीके से बनाना है, सही ढंग से बनाता है। दूसरी चीज जो आपको करनी है वो है बच्चों पुनः प्रयत्न, या हम कह सकते हैं बार बार अध्ययन। ठीक है, तो हमें एक चीज नोटिस करनी पड़ेगी कि जो बार बार अध्ययन का जो ट्रिक होता है वो हर किसी के बस में नहीं होता। कहने का मतलब ये होता है कि हम अक्सर इतने लापरवाह बच्चे हैं कि अगर हमको चैप्टर वन बहुत अच्छे से समझ में आ गया है तो हम उसको तब पढ़ेंगे जब एग्जाम में जरूरत पड़ेगी। आप लोग देखना, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो क्लास में पढ़ के बोलते हैं यार हमको तो सब कुछ समझ में आ गया है मैम, अब हम सीधा स्विच करेंगे या सीधा एग्जाम में जा करके लिख देंगे। ऐसा कभी नहीं होता कि आपने आज पढ़ी है चीजें, आपने रिवाइज नहीं किया और कल जाकर के आप एज it is लिख दो, ऐसा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? बहुत सिंपल सा रीजन है, आपने दोबारा उसको दोहराया ही नहीं, आपने बार बार अध्ययन यानी कि उसका दोहरान तो किया ही नहीं भाई, हमने दोहराया ही नहीं तो हमारे दिमाग को कैसे पता चलेगा कि कौन सी चीज कैसी है, प्रॉपर सिस्टम कैसे पता चलेगा? उसको पता नहीं चलेगा भाई। तो अगर उसको पता ही नहीं चलेगा तो फिर वो लिख के क्या आएगा एग्जाम के अंदर। तो हमारा काम होना चाहिए बेटा बार बार रिपीटेशन, बार बार हमको उस चीज को समझनी पड़ेगी, हमें उसको दोहराना पड़ेगा। हमें क्या करना पड़ेगा? दोहराना पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपने विज्ञान का अध्याय क्रमांक एक आपने पढ़ा था, तो विज्ञान का आपने बेटा अध्याय एक मान लीजिए जनवरी मतलब जून में पढ़ा था, ठीक है। तो जो अध्याय एक है आप लोगों का, उसको आपने जून के महीने में पढ़ा, ठीक है, जून के महीने में आप लोगों ने अध्याय एक को पढ़ा है। यार जून को छह महीने बीत चुके हैं, उस समय ये अध्याय हमको बहुत अच्छे से समझ में आया था। तो टॉपर की जो सबसे स्पेशल स्ट्रैटेजी होती है वो है एक स्पेशल गैप के बाद रिपीट करना, Revision करना। मान लीजिए चैप्टर वन जून में पढ़ा था, तो टॉपर क्या करेगा? टॉपर Revision तीन प्रकार से करेगा। जिस दिन टीचर ने, मान लो मैंने मंडे के दिन आपको जून में मंडे के एक एक तारीख को पढ़ाया, एक तारीख को मंडे था, मैंने आपको दोपहर में पढ़ाया, मैंने आपको शाम में पढ़ाया, तो टॉपर क्या करेगा? अगले दिन पहले Revision करेगा। सबसे पहला Revision होता है उसका अगला दिन, यस अगला दिन या उसी दिन वो जाकर के क्या करेगा बच्चा, अगला दिन वो बैठ करके पहले Revision करेगा, उसी दिन वो क्या करने वाला है, Revision करेगा।
एंड ये इसका पहला Revision है। आप लोग देखो बेटा, ये फर्स्ट Revision है उसका। आफ्टर that first revision, उस पहले Revision के बाद उसको चीजें काफी अच्छे से याद रहेगी। तो आपने अगर जून में पढ़ा था, उसी दिन आपने पढ़ लिया, तो फिर वो सेकंड Revision, जो दूसरा Revision होगा वो एटलीस्ट एक वीक बाद होगा। आप लोग नोटिस कीजिएगा, ये चीज हम लोग मिस कर देते हैं। सेकंड Revision, दूसरी बार Revision वो बेटा लगभग एक हफ्ते के या एक सप्ताह के अंतराल बाद करता है। और यही चीज आपको समझनी पड़ेगी कि टॉपर्स का दूसरा Revision एक हफ्ते बाद हो रहा है, परंतु आपका कितने दिनों बाद हुआ है पहले चैप्टर का Revision, ये डिफरेंस समझ में आ जाएगा कि कैसे टॉपर्स स्ट्रेटेजी प्लान करते हैं, कैसे वो आठ महीने प्रॉपर तरीके से पढ़कर बेटा पूरे में से पूरे नंबर ला लेते हैं। लेकिन हम लोग प्रतिदिन पढ़ाई करके भी नहीं ला पाते। आपने देखना बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो आपको खेलते कूदते दिखाई पड़ेंगे, परंतु वो काफी अच्छे एग्जाम में नंबर लेकर आते हैं, आपकी तरह एग्जाम के समय पर अपना माथा नहीं फोड़ रहे होते। तो वो बच्चे कैसे प्रिपरेशन करते हैं, वो बच्चे इसी मेथड को यूज करते हैं। उनका बेटा दो Revision उसी महीने में हो चुके होते हैं। फिर वो जब तीसरा Revision करेंगे, सभी लोग ध्यान से, जो थर्ड Revision होगा बेटा वो थर्ड Revision होगा उनका जिस समय उनके त्रैमासिक होंगे। समझना इस चीज को, पहला Revision हो चुका उसी दिन, दूसरा एक हफ्ते बाद, और तीसरा जब Revision होगा बेटा वो होगा आपकी तिमाही परीक्षा के दौरान। तिमाही परीक्षा में इनका थर्ड Revision चल रहा होता है, समझ लो इस चीज को। थर्ड Revision तिमाही परीक्षा में, फिर चौथा Revision, सब लोग समझो, चौथा Revision जो है फोर्थ टाइम ये कर रहे होते हैं हाफ ईयरली एग्जामिनेशन में। सब लोग समझो इस डिफरेंस को बेटा, ये हाफ ईयरली एग्जामिनेशन में कर रहे होते हैं, ठीक है। तो आपके पास में हाफ ईयरली एग्जामिनेशन में चौथी बार Revision कर रहे होते हैं बेटा, फिर एक और Revision करते हैं ये एग्जाम के एक महीने पहले, यानी कि पांच बार Revision हो चुका है। आप लोग देखिए बेटा, एक टॉपर एक ही टॉपिक को पांच बार पढ़ चुका है, वो वो चैप्टर वन को पांच बार पढ़ चुका है, छठवीं बार पढ़ेगा बेटा फिर एग्जाम से पहले। समझो कितने अच्छे से पढ़ चुका है वो बेटा, छह बार Revision कर चुका है। आप लोग देखो अंतर समझ पड़ रहा है आपको, आपको अंतर समझ पड़ रहा है कि चैप्टर वन को उसने ऑलरेडी छह बार पढ़ लिया है, तो एग्जाम टाइम में उसको पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। लिटरली बता रही हूँ, उसको आता है ऑलरेडी, तो वो छह बार एक ही चीज को पढ़ चुका है। दूसरी चीज, मान लीजिए कि कोई चैप्टर आपने दिसंबर में पढ़ा, तो बेटा दिसंबर से एटलीस्ट आपको, मैंने पहले भी कहा है बेटा कि दिसंबर तक सभी सब्जेक्ट, सभी के सभी चैप्टर दिसंबर के अंत तक जितने भी अध्याय है, अंत में जितने भी अध्याय है उनके कम से कम बेटा थ्री टाइम्स रिवीजन्स तो होने ही चाहिए, मिनिमम थ्री टाइम्स Revision तो होने ही चाहिए। और हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक भी बार Revision नहीं करते। टीचर ने पढ़ा दिया, हमने नोट्स बना लिए और हम भूल जाते हैं। हमें नहीं करना है ऐसा, एटलीस्ट कम से कम थ्री टाइम Revision हमको करने ही करने हैं। एंड इस Revision का जो तरीका है बेटा वो सिंपल सी बात है, बहुत प्यारे नोट्स आप लोगों ने बना लिए हैं। अब नोट्स बनाने के बाद हमें हर समय एक चीज याद रखनी है, वो ये है कि कम से कम एक से दो हफ्ते के बीच में एक बार एक चैप्टर को खत्म कर दे, चाहे वो विज्ञान हो, गणित हो, आपका सोशल साइंस हो, अंग्रेजी हो, संस्कृत हो, हिंदी हो, फर्क नहीं पड़ता बेटा, कोई भी विषय हो आपको इसी प्रकार से पढ़ने हैं। नोट्स बनाने के बाद जब आप पढ़ाई कर रहे हो, जब Revision कर रहे होते हो, तो Revision में दो चीज़ों का ध्यान रखना है आपको कि हमें लिखना भी सीखना है, हमें सिर्फ याद नहीं करना, हमें सिर्फ बेटा कॉन्सेप्ट को याद करना नहीं सीखना है, याद करना प्लस लिखना दो चीजें होती है बेटा। याद तो हर किसी को होता है, लिखना किसी को नहीं आता, तो याद करना प्लस लिखना भी जरूरी होता है। ऐसा नहीं होगा कि बिना Revision करे फटाफट हम एग्जाम में चले जाएंगे और जाके अच्छा लिख कर आ जाएंगे, ऐसा नहीं होता। याद करने के साथ साथ आपको उसको लिख करके भी देखना है कि क्या मुझे ये कॉन्सेप्ट लिखते आता है या नहीं आता है। अगर आप लोगों को लिखना समझ में आ गया बेटा तो आप लोग कर लोगे। तो हमें नोट्स बनाना है, याद करना है और साथ में लिखने की भी कोशिश करनी पड़ेगी। एंड फिर बच्चों जब आप ये वाली प्रोसेस से मतलब इसको मैं अगर सही तरीके से बनाऊं तो आप लोग इसको ऐसे बेटा कर सकते हो जैसे मैंने यहाँ पर मेंशन कर रखा हुआ है कि नोट्स बना करके पहले याद करो, लिखना सीखो, एंड उसके बाद बच्चा आपका काम होता है क्वेश्चंस के साथ, यानी कि प्रश्नोत्तर के साथ Revision. ये बच्चा भूल जाता है, प्रश्नोत्तर के साथ हमें क्वेश्चंस को क्या करना है, रिवाइज करना है। एंड जब ये हो जाए अंतिम चरण, जब आपके नोट्स प्रॉपर बने हैं, याद करना आपने सीख लिया, लिखना सीख लिया, आपने क्वेश्चंस के साथ Revision करना सीख लिया, तो बेटा एक होता है सेकेंड लास्ट Revision. एक होता है आपके पास में सेकेंड लास्ट Revision, जहां पर आप लोग क्या करते हो बेटा, शॉर्ट नोट्स बनाते हो। क्या करते हैं हम लोग, शॉर्ट नोट्स बनाते हैं। शॉर्ट नोट्स बनाना एक ऐसी विधि है जहां पर आप पूरे चैप्टर को समराइज कर सकते हो। मतलब आठ दस पंद्रह पेजों का जो चैप्टर होता है बेटा उसको आप एक दो पेज में निपटा कर खत्म कर देते हो, उसको बोलते हैं शॉर्ट नोट्स। तो शॉर्ट नोट्स जो होते हैं ये बहुत काम आते हैं। शॉर्ट नोट्स आपको कॉन्सेप्ट याद दिलाने में काम करते हैं। जितने ज्यादा आपके शॉर्ट नोट्स बने होते हैं बेटा, ये एग्जाम के पहले आप रिवाइज करने में हेल्प करेंगे। एग्जाम के जस्ट पहले आप लोग इसको यूज कर सकते हो देखने के लिए, और बेटा परीक्षा के एक घंटे पहले भी आप इसको रिवाइज कर सकते हो। इस तरीके से आप लोग कम से कम बच्चा एक घंटे पहले भी अच्छे से रिवाइज कर सकते हो जो कॉन्सेप्ट आपको समझ में नहीं आया। तो ये एक ना पूरा का पूरा फ्लो चार्ट होता है, एक पूरा का पूरा स्ट्रैटेजी होता है Revision का। जब मैं अपने टाइम पर पढ़ा करती थी तो एक चीज मैंने जो बेटा ध्यान दी थी वो थी मेरी कि मैं अक्सर कॉन्सेप्ट को क्वेश्चन के साथ में प्रैक्टिस नहीं करती थी और जब क्वेश्चन मैं देखती थी तो क्वेश्चन देखकर मैं डर जाती थी। तो मैंने हमेशा पहले कॉन्सेप्ट पढ़ा है, फिर मैंने क्वेश्चन की प्रैक्टिस करी है। तो यहाँ पर आपको वो गलती नहीं दोहराना। मैंने समझाया आपको कि टॉपर्स इसीलिए थोड़ा सा हटके अलग परफॉर्म देते हैं बाकी सभी बच्चों से। तो आप लोग भी इन स्ट्रैटेजी को फॉलो कीजिए एंड आप पाओगे कि आपका जो रिजल्ट है बेटा वो काफ़ी अच्छा इंप्रूव हो जाएगा। आपको कॉन्सेप्ट लंबे समय तक याद रखना है, कम से कम बेटा तीन से चार बार Revision तो होने ही चाहिए, ठीक है। सभी के सभी जो टॉपिक्स है उनके शॉर्ट नोट्स बना के रखिए, लिखना सीखिए, याद तो कर लोगे, कॉन्सेप्ट समझ लोगे, all it's good, that's it. And इतना कर लिया तो बाकी सारा बच्चा आपका डन ना डन डन है, that's it. बस ये होती है आपकी best revision techniques. Okay, so thank you so much. अगर आपको सेशन पसंद आता है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and Doubtnut ninth Hindi medium को सब्सक्राइब कीजिए।